आज हम लोग बात करेंगे फिर dissolution of partnership and dissolution of partnership firm. ये दो शब्द हैं हमारे लिए। और अब तक जो हमने पढ़ा है partnership के बारे में, वो क्या पढ़ा है? एक तो फंडामेंटल ऑफ partnership, कैसे partnership का फॉर्मेशन किया जाता है एंड partnership का निर्माण कैसे किया जाता है। अगर हमने एक बार partnership को फॉर्म कर दिया तो जो पार्टनर है उनके बीच में जो एग्रीमेंट हम तैयार करते हैं, हो सकता है किसी कारण से आगे चलकर उस एग्रीमेंट में हम कोई चेंज लाते हों, तो चेंजेज इन एग्रीमेंट ऐसा हो सकता है, चेंज इन रेशियो भी हो सकता है। तो जब चेंज इन रेशियो होगा तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा हमारे बिजनेस में, कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैसे अकाउंट तैयार करेंगे, ये भी हम जान चुके हैं। उसके बाद हम लोग कई चैप्टर्स आगे बढ़ाते हैं। एडमिशन ऑफ ए पार्टनर आता है, retirement of a partner, death of a partner. Last में जब बिल्कुल बिजनेस बंद होने के कगार पर आ जाए, या जब किसी वजह से ये हमारा partnership व्यापार बंद होना है, तो जब बंद होना है तो बंद कर देते हैं। और इसी प्रक्रिया का यानी partnership बिजनेस जब बंद हो जाए, बंद करना है, बंद करने की प्रोसेस शुरू हो जाए, तो इसको हम लोग कह सकते हैं dissolution of partnership. ये वर्ड इसमें आ सकता है, ये लास्ट है dissolution of partnership firm. हम थोड़ा समझेंगे इस चीज़ को कि जब पार्टनर्स के जो आपसी रिलेशनशिप है, जो साझेदारों के आपसी संबंध है, अगर किसी वजह से पार्टनर्स के आपसी रिलेशन में कोई चेंज आता है तब भी dissolution होता है। अगर partnership के संबंधों में कोई परिवर्तन आ जाए, कोई चेंज आ जाए, तब भी dissolution होता है, लेकिन बिजनेस बंद नहीं होता है। तो ऐसी दशा जब हो, उनके रिलेशन में चेंजेज आ जाए, तो इसको हम लोग कह सकते हैं reconstitution of partnership firm. तो कई कारणों से, कई सर्कमस्टांसेज हैं, कई कारण हैं जैसे कि partnership के जो रिलेशनशिप है साझेदारों के आपसे, उसमें चेंज आ सकते हैं। तो जब पार्टनर्स के आपसी रिलेशनशिप में या उनके संबंधों में कोई चेंज आ जाए किसी भी कारण से, किसी भी सिचुएशन में, तो उसको हम लोग कह सकते हैं dissolution of partnership, not firm.
तो partnership में अगर चेंज आता है तो dissolution of partnership उसको भी कह सकते हैं, और उसका जो टेक्निकल नाम है वो नाम है reconstitution of partnership, साझेदारी का पुनर्गठन हम लोग कहते हैं। लेकिन अगर संबंधों के परिवर्तन के साथ साथ या तो संबंधों ख़त्म हो गए और साथ ही साथ वो बिजनेस भी बंद होता है, तो जैसे ही बिजनेस बंद होगा आपसी संबंध भी ख़त्म होंगे, तो इस सिचुएशन का नाम हम लोग रखते हैं dissolution of partnership firm. तो थोड़ी देर के लिए हम लोग समझ सकते हैं कि dissolution of partnership और dissolution of firm, इन दोनों में थोड़ा सा अंतर है। Dissolution of firm का मतलब हुआ कि संबंध भी समाप्त हो गए, बिजनेस के सारे कारोबार भी बंद हो गए, हिसाब किताब होंगे, अपने अपने partnership घर जाएंगे पार्टनर लोग। लेकिन जब उनके संबंधों में चेंज आता है तो बिजनेस चलता रहता है और हमारा चेंज के साथ हम उसको पुनर्गठन करके फिर जारी रखते हैं अपने बिजनेस को। लेकिन आज हम लोग देखेंगे कंप्लीट उनके आपसी संबंध भी समाप्त हैं और बिजनेस भी बंद होने जा रहा है। अच्छा, जब बिजनेस बंद होगा, partnership बिजनेस जब हम लोग क्लोज करेंगे, तो जितने साझेदार हैं उनके आपस में हिसाब किताब तो होना होना है। जब हिसाब किताब होना है और जो हमारे बही खाते तैयार हैं तो इन बुक्स को हमें क्लोज करने पड़ते हैं, बंद करने पड़ते हैं। Dissolution of partnership firm की दशा में जो बही खाते हैं जो खुले हैं उनको क्लोज करना होगा, और जब क्लोज करना होगा इसके लिए हमें कुछ अकाउंट्स तैयार करने होते हैं। ध्यान रखना है कि जब बिजनेस बंद होने जा रहा, partnership पूरी फर्म का dissolution हो चुका है, तो जब खाते बही को क्लोज करना है तो उसके लिए हमें कुछ अकाउंट्स खोलने होते हैं, वो क्लोजिंग के अकाउंट्स हैं। तो ऐसी दशा में जो हम लोग अकाउंट्स खोलेंगे वो सबसे पहला जो अकाउंट्स हम खोलते हैं उसको हम लोग कहते हैं Realisation। आएंगे एक एक करके हम इस पर आएंगे। इसके लिए हम लोग बनाते हैं एक Realisation Account, वसूली खाता, हम इस पर बात करेंगे। एक और दूसरा अकाउंट हम लोग तैयार करते हैं। In the case of dissolution of partnership firm, the following accounts are prepared for the purpose of closing the books. एक और हम लोग बनाते हैं जिसका नाम है Partners Loan Account. अगर पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है, किसी पार्टनर ने फर्म को लोन अगर दिया है तब की बात है, अगर लोन नहीं दिया है तो कोई बात नहीं है। अगर लोन दिया है तो उस पार्टनर के नाम से वो Loan Account हम लोग खोलते हैं ताकि वो क्लोज किया जा सके। एक और अकाउंट तैयार हो सकता है partners, partners current account.
अच्छा, इसको देखते हैं कि पार्टनर जो है कई बार अपने नाम से Current Account भी फर्म में रखते हैं और ये Current Account पार्टनर का हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। अगर पार्टनर्स के Current Account है तब की बात है, तो इसे क्लोज़ करना पड़ेगा और क्लोज़ करना होगा तो हमें ये Partners Current Account अलग-अलग नामों से खोलना पड़ सकता है। एक और अकाउंट हो सकता है क्लोज़ करने के नाम पर, और ये हो सकता है Partners Capital Account। ये बड़ा मशहूर अकाउंट है, ये तो होना ही होना है, ये तो मोस्ट चांसेज है कि पार्टनर्स का कैपिटल बिजनेस में होगा और इस पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट को हमें क्लोज करना होगा ताकि फाइनल पेमेंट या फाइनल हिसाब किताब किया जा सके। और अंत में एक और अकाउंट हमें खोलना पड़ सकता है आखिरी, इसको हम लोग कह सकते हैं कैश या बैंक अकाउंट। ये ऑलमोस्ट पांच प्रकार के अकाउंट्स हमें क्लोज करने के लिए खोलने पड़ सकते हैं। इन पांचों अकाउंट में जो हमने सीरियल ऑर्डर दिया है, अगर आप स्टूडेंट हैं, आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन आते हैं और पांचवें होते तो इसी ऑर्डर में अगर आप खोलते हैं तो आपको बड़ी सहायता मिलेगी और बड़ी आसानी से आप इसे क्लोज़ कर सकते हैं बिना किसी डाउट के। तो ये जो हमने ऑर्डर रखा है, कई किताबों में ये ऑर्डर सेम मिलता नहीं है, पहले एक नंबर पर ये मिलता है, फिर ये दो नंबर पर ये मिलता है, इस तरह से होते रहता है। लेकिन आप ज़रा कोशिश करेंगे, ये कोई मैंडेटरी नहीं है, बस अपनी सुविधा के लिए हम लोग इस ऑर्डर में खोलते हैं। एक नंबर पर Realisation Account खोलेंगे, दो नंबर पर अगर पार्टनर्स का लोन दिया है तो उसको खोलेंगे, नहीं दिया है तो कोई बात नहीं है। अगर Partners Current Account है तो तीसरे नंबर पर खोलना चाहिए, थोड़ी सुविधा मिल जाएगी। और Partners Capital Account को चौथे नंबर पर खोलेंगे और लास्ट में और पाँचवें नंबर पर कैश या बैंक अकाउंट को हम लोग खोलते हैं, क्लोज करते हैं। इसमें जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो करीब आना आना है उनको, करीब वो खोलना ही पड़ेगा, तो, तो ये है जो नंबर एक है, वसूली खाता कहते हैं, Realisation Account तो होता ही होता है। और ये जो नंबर चौथा है Partners Capital Account, ये भी करीब करीब होना होना है। और ये नंबर जो पांचवा है, ये तीन अकाउंट 99% चांसेस है कि आपके हर क्वेश्चन में रहेंगे। बाकी जो दो अकाउंट हमने जो छोड़ा है, पार्टनर्स का Loan Account और Partners Current Account, ये कभी होते हैं कभी नहीं होते हैं। अगर हैं, अगर हमारे क्वेश्चन में ये दोनों अकाउंट दिए गए हैं तब की बात है, तब हम लोग ऐसे इनको खोलेंगे फिर क्लोज करेंगे। तो आज हमें बात करनी है इस वीडियो में, ये जो पहला अकाउंट है Realisation Account या फिर वसूली खाता, हमें ये बनाना है तो कैसे बनाएंगे, क्या इसका प्रोफार्मा होगा, किस तरह से कौन सा आइटम इसके डेबिट साइड में क्रेडिट साइड में कैसे लिखेंगे और क्यों बनाते हैं, आज हम इसी बात पर चर्चा करेंगे।
तो आप एक बार गौर से देख लीजिए क्या क्या खोलना है in the case of dissolution of partnership firm. जब हमारे partnership व्यापार बंद होगा तो क्लोज करने के लिए, बही खाते क्लोज करने के लिए हमें इतने अकाउंट खोलने पड़ सकते हैं, हिसाब किताब करने पड़ सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं आज के डेट में Realisation Account.